नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news24। आपको बता दें, पूर्णिया के सांसद यानी pappu yadav काफी ज्यादा सक्रिय रहते हैं और ऐसे नेता माने जाते हैं जो साफ तौर पे न सिर्फ प्रशासन बल्कि हर किसी को डांट फटकार लगाने की बहुत मजबूती के साथ बल रखते हैं। वही बात की जाए pappu yadav की, दिन रात एक बिना समय की व्यर्थता किए हुए pappu yadav उन जगहों पर पहुंच जाते हैं जहां वाकई जनता को उनकी जरूरत रहती है और यही कारण रहता है कि pappu yadav के इस बोल्ड अंदाज को लोग काफी पसंद करते हैं। pappu yadav एक ऐसे सांसद माने जाते हैं जो जब भी रात के दो बजे हो या रात के ढाई बजे हो, अपने जनता के लिए लोगों के समक्ष जाते हैं, बात करते हैं और व्यवस्था काफी टाइट कराते हैं। और यही कारण रहा कि फिर से pappu yadav एक बार चर्चे में फिर से हो चुके हैं। सबसे पहले आपको हम एक वीडियो दिखाते हैं, उस वीडियो में साफ तौर पे आप देखिएगा pappu yadav का सक्रिय और एक्टिव मोड।
हेलो, फोन क्यों नहीं उठाते हो इन लोग? आप चार दिन से लाइन क्यों नहीं है? अभी चालू हुआ, अभी बोले तो अभी चालू हुआ। चार दिन से तुम क्या कि बीबी के पास सोए हुए थे क्या? कहा चार दिन से गाछ गिर गया था, अभी बोले तो कल रहे कि चालू हो गया। अभी तुरंत चालू हुआ तो चालू हुआ तो एसी को बोलने के बाद चालू होता है। आपकी जिम्मेदारी क्या है? ये नंदगोला और इधर क्या कहते हैं डुमरी तरफ हम कुछ नहीं जानते हैं। डुमरी नंदगोला की बात बताइए, कितना देर के अंदर बिजली दोगे वहां? हमको आप हमको बताइए। आप देखो तो लाइन है।
जैसा कि अभी आपने इस वीडियो में देखा, pappu yadav साफ तौर पे पूर्णिया में इस वक्त मौजूद हैं। वहां पे जो फोन पे वो बात कर रहे वो बिजली विभाग के जेई हैं और जेई को किस तरह से pappu yadav फटकार लगा रहे हैं ये तो आपने देखा और सुना ही। हालांकि pappu yadav साफ तौर पे जनता के लिए नकेल कसने का कार्य करते हैं, यहां तक कि प्रशासन को भी नहीं छोड़ते हैं। ऐसी कई वीडियो सोशल मीडिया पे आती रहती है जिसमें pappu yadav बेबाक कभी प्रशासन को डांट फटकार लगाते नजर आते हैं तो कभी देर रात अस्पतालों में जाकर जायजा लेते हैं और वहां के कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाते हैं। यानी pappu yadav पूर्णिया की जनता के लिए काफी ज्यादा तत्पर रहते हैं और वहां पे व्यवस्था किस तरह से किया जाए ये भी बात मायने रख जाता है। वहीं कई वीडियो में pappu yadav साफ तौर पे नजर आए थे आए दिनों मुहर्रम के त्योहार में, जिस तरह से pappu yadav देर रात सड़कों पर उतर जाते हैं, लोगों के समक्ष चले जाते हैं, जहां तलवार और लाठियां देखी जाती है, उसके बावजूद pappu yadav वहां का मोर्चा संभाल लेते हैं। यही कारण रहता है कि pappu yadav काफी स्ट्रांगली अपने संसदीय क्षेत्र में इस वक्त परिवर्तन को लेकर के, व्यवस्था को लेकर के टाइट और सक्रिय हो चुके हैं।
इस वीडियो में साफ तौर पे आपने सुना कि pappu yadav जेई को किस तरह डांट फटकार लगा रहे हैं। उनका साफ तौर पे कहना था कि चार दिन हो गए, क्या आप अपने यानी उन्होंने शब्द वर्ड्स का भी यूज किया, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जेई को डांटने के लिए ऐसे शब्दों का मुंह से निकलना लाजमी है, क्योंकि कई जनता वहां मौजूद है, जनता परेशान है और pappu yadav से ये देखा नहीं गया। उन्होंने तुरंत आनन फानन में जेई को फोन लगाकर डांट फटकार लगा दी। यहां तक कि बाढ़ पीड़ित लोगों के लिए व्यवस्था के लिए, सामग्री के लिए, राशन के लिए भी उन्होंने जमकर फटकार लगाया है। pappu yadav के सक्रिय व्यवहार और कहा जाए तो निष्ठतापूर्वक अपने कार्य को लेकर के वहां की जनता pappu yadav पे भरोसा करती है। तो आज के लिए इतना ही। ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।